Hello friends, good morning and welcome to my channel. देखते हैं आज कैसे सेंटीमेंट रहने वाला, कैसे ट्रेडिंग रहने वाली है। कल मैंने आपको लिए कुछ पोस्ट किया था, आपने अगर देखा होगा तो मार्केट उसी रेंज में फाइनल जाके क्लोज करने की कोशिश किया है। फर्दर इसमें क्या रहेगा सारी चीज़ें हम डिटेल में रहेंगे। सपोर्ट रेजिस्टेंस इस पर हम यहाँ देखते हैं, वो support resistance demand supply zone का भी हो सकता है, ट्रेंड लाइन का भी हो सकता है, या फिर कुछ और हो सकता है। सारी चीज़ें हम यहाँ पे आपके लिए डिटेल में देखते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप नए हैं तो एक बार जरूर लाइक कमेंट सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना मत भूलिए, जिससे आपको टाइमली नोटिफिकेशन के साथ में अपडेट मिलती रहे। यहाँ आपको सिर्फ learning कंटेंट के लिए वीडियो में जो भी कंटेंट दिया जाता है learning पॉइंट ऑफ व्यू से दिए जाते हैं, तो आप उसको learning की तरह से लें। ट्रेड करने से पहले रिस्क रिवार्ड को मैनेज करके ही प्लानिंग करें। टेलीग्राम चैनल के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाता है। यहाँ आपको मार्केट में काफ़ी कुछ चीज़ें सीखने को मिलती है जो मैं आपके लिए पोस्ट करता रहता हूँ। जैसा मैंने आपके लिए सात नौ बजे के आसपास पोस्ट किया था कि मार्केट में वॉलेटाइल काफ़ी है, तो आपको ध्यान से ही ट्रेडिंग करना होगा। तो यहाँ से आप देखोगे एक बार दोबारा से पुल बैक ऊपर जाता है, फिर आगे नीचे फाइनली क्लोज करता है और अल्टीमेटली 71,000 था, उसके बाद 70,800, ये रेंज हमारे लिए इंपॉर्टेंट थी। मार्केट ने इसके ऊपर क्लोज किया, लेकिन 71,400 के बीच में क्लोज किया। यही हमारा सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल था। अब हम देखते हैं चार्ट पे। फ्रेंड्स, मैंने जो आपके लिए पोस्ट किया था 71,000 से लेके 71,400, पहले इसको भी हम आपके लिए क्लियर कर देते हैं। अगर यहाँ से आप देख रहे हैं तो लगातार मार्केट एक रेंज में ही ट्रेवल किया है। ये जो 400 पॉइंट की रेंज है ये मार्केट ने कई बार रिस्पेक्ट किया है, लेकिन ब्रेक नहीं कर पा रहा है। ब्रेक ना करने के पीछे कारण है क्योंकि इसने लगभग आप देखोगे 10 से 15 ट्रेडिंग सेशन में 16 से लेके कंटिन्यू ये 7 को ब्रेक करता है। मतलब अगर आप देखते हैं लगभग यहाँ पे 12 से 15 ट्रेडिंग सेशन ऐसी रही है जिसमें मार्केट ने इसको होल्ड किया है। तो होल्ड किया तो कहीं ना कहीं यहाँ पे उस टाइम पे डिमांड हुआ करती थी। अब जब ये नीचे से ऊपर जाएगा तो वही डिमांड उसके लिए रेजिस्टेंस का काम करेगी और उसके लिए डिमांड ना होकर सप्लाई का काम करने का, वही जस्ट यहाँ पे सिंपल रूल था। और यहाँ पे अगर हम देख रहे हैं तो मार्केट ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन 71,400 से रिएक्ट करके फाइनली ये 71,000 के आसपास क्लोज किया है। इनकेस मार्केट ज़्यादा आज की पॉसिबिलिटीज़ है, अगर इसका फॉलोअप नीचे की तरफ आता है तो इसको 70,800 और उसके बाद में 70,600 का लेवल यहाँ आपको देखने को मिल सकता है एज पर माई व्यू। और मार्केट अगर ऊपर भी निकलता है तो इसको 71,400 के आसपास जाके यहाँ पे सस्टेन करना चाहिए, या फिर इसके ऊपर जब क्लोजिंग करना लगेगा तभी हम 71,500 600 ये लेवल देखने की कोशिश करेंगे, क्योंकि ऊपर अगर आप जाने की कोशिश करेंगे तो लगातार 200 से 300 पॉइंट पे आपको अच्छे रजिस्टेंस देखने को मिलेंगे। अब इसके बाद में अगर हम 4 आवर सेटअप में देख लेते हैं तो फोर आवर सेटअप में अगर फ्रेंड्स आप देखते हो तो ये कैंडल थोड़ा सा यहाँ से रिकवरी करने की कोशिश किया था, लेकिन अगर ये ऊपर से नीचे आकर क्लोज की है तो कहीं ना कहीं यहाँ पे भी सप्लाई है। तो इसको आपको थोड़ा सा ट्रेडिंग से पहले ध्यान से करना होगा, क्योंकि मार्केट है, प्राइस पैटर्न के बेस में हम चलते हैं। ट्रेडर के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि आपके स्टॉप लॉसेस छोटे होते हैं, लेकिन जो investing पॉइंट ऑफ व्यू के लिए बने हुए हैं वो मार्केट यहाँ दोनों कंडीशन के लिए ओपन है। अगर इसके ऊपर क्लोज करने लगता है तो फिर इमीडिएट आपके लिए 1500 पॉइंट ऊपर खुल जाता है। लेकिन मार्केट अगर इसकी जो रेड लाइन है 71,400 के नीचे ही क्लोज करता रहता है तो हमें कंटिन्यू अभी मार्केट में डाउन ट्रेंड के लिए ही वॉच करना होगा। उसके पीछे का रीज़न अगर आप देखने की कोशिश करेंगे तो जो ये लो लो का फॉर्मेशन किया था, जिसको हमने ऑलरेडी देखा हुआ था कैंडलस्टिक पैटर्न में, तो वो सारे कंडीशन आपके फेवर में अभी फ़िलहाल के लिए है, जो कि है लोअर लो का। ये लगातार नीचे कैंडल बनाते हुए जा रहे हैं, ये कहीं यहाँ पे हाई बनता है तो भी हम लगातार निगेटिव ट्रेंड में ही रहेंगे। इसको आपको ध्यान में रख के ही प्लानिंग करनी होगी। और नीचे का जो सपोर्ट लेवल इसके लिए है 70,800, 70,600, ये सारे इंपॉर्टेंट लेवल है। अब मार्केट यहाँ से 70,280 से रिएक्ट किया था तो ये भी एक छोटा सपोर्ट का काम करेगा, नहीं तो 70,000 ऑलरेडी इमीडिएट सपोर्ट बना हुआ है, जो कि अभी इससे 1000 पॉइंट नीचे हुआ है। अब यहाँ पे फ्रेंड्स अगर हम डेली टाइम फ्रेम में देखते हैं तो डेली टाइम फ्रेम में ये कैंडल बनी है, जो अगर उस कैंडल को आप देखने की कोशिश करें तो ये डिसाइडिंग कैंडल होती है कि दोनों तरफ में मुझे कहाँ मूव करना है। अप साइड डाउन साइड दोनों साइड इसके लिए ओपन है, तो आपको यहाँ से ऐसे प्लान करना होगा कि मार्केट में जिधर ओपनिंग हो उस साइड हमें जाना होगा। कम से कम 300 से 400 पॉइंट आपको मिलने चाहिए। देखते हैं फ्रेंड्स जैसा सेंटीमेंट रहेगा हम यहाँ पे जरूर देखेंगे, लेकिन ओवरऑल अभी पॉजिटिव ट्रेंड बनता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है as per my view. So please plan as per your risk analysis and risk reward के बेस पे। Thank you.